इस lecture के अंदर हम जहेंगे पायमोल लाइस सौंफटे के जरी हमें ढौश एक्षर करने हैं दोस आज़ेंगे टारिनसी और स्टेट तो इस लेक्षर के अंदर हम एज एगंपल पैरा नायको एनैगे जिसके हमें बोस्ता का कन्टिबूशन जेकर नीए तो सबसे कर लें तो हम इसको गाज व्यों में ओपन करकी देख लेते हैं कि मालीक्यूल के अंदर हमने कितने फ्रेंट में बनाने हैं तो वैसे आपने जब भी बनाना आप बैचले नॉर्ट्बूक लेकर इसके अंदर आप इसको लेव कि आंकर ने और हम इस थोड़ा सा बढ़ा बनने हैं मैंने कंट्रोल आप एरो प्रेस के ताकर मोड़ी थोड़ा सा बढ़ा ऊपर नजर आए यह हमारा एक नोच सूब लगागा है कि हमारा है एन ओटू नाइट्र गूट है और अधर हम इस पैरा नाइट्रो एनलेन की और हम आपर एक थार्ड ग्रूप है जो कि नाइट्रो ग्रूप है इलेक्ट्रॉन विद्राइंग ग्रूप तो हम आपने क्या करना है इस कंपाउंड के तीन फ्रेग्मेंट्स बनाने है चेक करना है कि उस पूरे एक कंटीविशन की पूरे मालिक्यूल में कौन सा पार्ट इतना कंटीविट कर रहें और तो उसके लिए हब हम क्या करेंगे इस फाइल को जो कि दोर्स वाशिंगी आउट्पूर्ट पाइल है की वर्स के बार जो कि पार फाइल आईगी उसका आपन करना है मैं правильно स्पीक्या皿े अपनब्ट इस वर्स के लिए ऑपन करने तो यह अंडर आपनापन आपनी आपने फालर चोट सेली है आप अपन करना कि आओ इस्वा्डाना क्या नगा है मैंने आपनी सामने पालिके लिए बाही दूर्पाहत का अंच टो इसके अंडर आपन है तो वो कहरा है कि this one f2 to be an optimization of frequency calculation वो कहरा है कि इसको लग रहा है कि ये optimization ये frequency of file और होसे तर पाइमिला सेथी के काम ना करें अब हभी single point ना होड़ तीजिसी तो लग रहा है क्योंकि मैंने हम इसको जो भी करने है वो energy के साथ काम करने हैं, तर्मिनेक करने हैं, तो अगर हम इस बात का confirm यकीन है कि हम इसे continue कर सकते हैं. एक चीज जो खास यहां पर याद रखने वाली है, मेमराइज करने वाली कि आपने जब मालीक्यूल लेने हैं, तो इसमें अगर आप स्टार्ट करें, इसकी नमबरीं स्टार्ट और ही 1 से. जो कि carbon है, नीचे आप देख सरते हैं, आप इस साइट पे आप इस पॉर्टल नमबर और atom, electron भी बता रहा है, neutral है और यह एक और सिंग लेक्टी पहुते काम जागा है. जैसी मैं है नमबर 1 पर लेकी जाता हूं, आप मीचे देख सरते हैं, atom, 1 और bracket में लिकावर carbon. और यहां पे आप देखिए हैं कि यह 0 है, इसका मतलए जो पाइमोलाइस software है यह इसकी numbering 0 से start होती है, और हम जो बाती गाज़िक इंदर फाइल देखते हैं, इसकी numbering 1 से start होती है. अच्छा, अब हमने plan किया था है, हमने इसके तीन fragments बनाने हैं, तो इसके fragments आप बेशिक परनाम केंग करें, आप इस पर right click या double click करें, double click करने भी आप में इसको title क्या देना है, अब हम इसको कह रहते हैं कि electron donor, या आपने score donor अपेला भी कह सकते है, donor में आपने याद रखना कि कौन से नाम दियाता है, अगर आपने element पर या group का नाम दिखना है, वो भी आप लिख सेथे हैं, second fragment का हम नाम दे रहते हैं, accept, third fragment हम उसको यहाँ पर फिलाहल नाम दे रहते हैं, याब आपके molecule के depend करता है, आपने उसके chip में fragments बनाने हैं, याद रखेंगे, या fragments कहले बना हैं, आपने molecule को, atoms को बार में disturb करना है, या move करना है, मैं यहाँ पर साथ-साथ ही move करने लगाँ, क्योंकि यह molecule छोटा है, अगर आपने molecule बड़ा हो, तो आपने पहले ही साथ ही counting को लिख के रखना है, ताप यह आप भोले हैं, अच्छा, मैं पहले छोटी होटी fragments को खर लेत हैं, जिसको move करना है, और इसके अंदर 11, 12, 13 ही खाऊ है, गाज भी कंदे, तो आप आपने यहाँ पर 10, 11, 12 देना है, और आप वहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ नाइटोगन और दो ऑक्सीजन, नम्बरिंग आपने यहाँ पर confirm करने हैं, जो कि यहाँ 11, 12, 13 हैं, 11 की जगा आप 10 देंगे, 12 देंगे, 11 देंगे, 13 देंगे, 12 देंगे, तो 10, 11, 12, यह तीन नम्बरिंगे हैं, 10, 11, 12, इसको आपने लेना है, आप कंट्रोल के साथ, बटन दर बालने हैं, यह शिफ्ट देरी नीचे लेगे, जो आपने यह तीन सेलेक्ट कर लिए है, यहाँ से 14 से था इसके अबरे 13, 14 और 15, अम शिफ्ट और दाउन एरो यहाँ से मैं इसके अंडर लेकी जाने है, डॉनर के आंडर देंगे, तो इसके बाद आप इसके यहाँ आपर बालने, अब आपके सिरफ रहेंगे, पोर इसके अंडर आपके नम्बरिंगे, आपके नम्बरिंग नम्बरिंग यहाँ के अगर वन पर है, तो यहाँ पर आपके जीरो से, इसके अब जो भी आप रिमेनिंग है, मैं कंट्रॉल ए करके खुर्ट पी जा रहा हूं और इसको मूव कर रहा हूं, अब आपने क्या की है, इस वक्त आपने मालिक्यू लिया था, उसको आपने सब्सक्राइब के नाम देदी सबसे कहलें, फिर आपने अपने अर्बितल में के उसको सिलेक्ट किया, आपने और रिस्पेक्टिव फॉल्डर के अंदर मूव कर रहा है, जब आप यह काम कर लें, उसके बार आपने जाना है, कैल्कुलेट में सबसे पहला काम है, आपका डेटा आपने सेव करना है, इसके हम बाद जरूरत पढ़ जाती है, इसकी इसकी एक्स्टेंशन है, उससी जगह पर आपने यह फाइल उपन की इसको सेव कर लेगा, आपने सेव करने है, उसके बाद आपने सेव करने है, इसके बाद आपने सेव करने है, इसके बाद आपन अब आपका काम यहां से कंप्लेट है, आप इसकी यहां से क्लोज करें, अब हमें गाज़ी की फिनाल जुरूरत नहीं है, अब आप चलेएं डॉस के अंदर, डॉस में अगर आपने पिक्चर देखने हैं, डेहस की ओप स्टेट की, तो आप यहां से देख सेखने हैं, यह दे अब आप इसकी जाद हो की कंबाइन है, तो वह सबकी उपर ही है, और इस अब आप आप इसके बाद हमारे पर एक्सेप्टर माली जो डॉनर है, उसकी इतने जादा कांटिविशन नहीं है, अब आप इसको रिश्केल करना है, हम चाहते हैं कि यह वाला ग्राफ जीरो से हो और इसके राइट और लेफ्ट के खाम हमारा इतना जादा नहीं है, तो आपने क्या करना है, इस पिक्टर को आप बेशर के यूज ना करें, आपके तक जो डॉस वाली फाइल आई है, आपने F2 का बढ़न दबाना है, तो यह रिनेम के लिए आजती ही नहीं, तो आपने इसके इत को हम चाह TE SICH करने है, आप इसको और इसको इंदर ओपन कर सरते हैं, आप जाएं, और इसको फिलखाल में, इसको कर देता है, तो ऑर इसको और इसको में चाहरना है, आपने SINGLE FILE आप सिंगल फाइल अपंने के लिए हमने इसके इसके नगेस सबहुने नहीं है आप चलेए देट्सकें इसके लिए निर्ट्गें दोस यह दोस वाली फाइल है यह अब आप इसको सेलेक्ट करने है यह अपर वक्तिका सारे डोस आप चुछ को सारे फेक्मेंट सी आप में लेने और आप लाइन ग्राफ इसमें से बनाने अब आपकर यह वह सामने आया है अब आपने स्केलिंग करने तो आप इसमें डबल क्लिक करके यहां से स्केलने चले गया है इसके जाले आप जीरो से स्कार्ट कर ले एं इंक्री मेंना बेस्ट से 5, 0.5 का ही रहने की आपने होरिजॉंटल की स्लेक्ट करना है माइनस 20 की ज़रा के आप माइनस 10 कर लें और आपने जो एंड करना है वह आप बेस्ट से इसको 7 तक एंड करना है अप्लाई करके देखें पेजी पीजी थोड़ा अउसा खिलियर है आप इसको देख से 5 के जलना है आपने खिलियर करना आप इससे थोड़ा हम कंडर लेते हैं 4.5 ताकि हमाई पर भी बढ़ती चीज हमें नगर ना है तुरा और है में रोडाखे निश्ट करके देखते हैं तो फिर पाने इसको कर सकते हैं इसको आप बैसे यह चीज्ट अब आपने इसको व्यक्यामाइब बढ़ाना है तो आप ठीकने स्पी बढ़ाने है तो लाएंब जाएं इसको जुए गिर्थ है आपने जाना है ग्राफ के अंदर तो इसको नाम दे दें को आपके पास क्या नाम था एक्सेप्टर और उसके बार आपका था डॉनर और लास्ट में आपके पास आता है टॉटल अच्छा अब आप यहां से थोड़ा सा पर्क भी देख सकते हैं यहां पर जो टॉटल का कलर है वो यहां और ब्लू कलर आ रहा है और जो कोर का कलर है वो ब्लैक अगर आप इसको कलर भी चींग करना है तो भी आपके सकते हैं आपने चीज़़ा लाइन के कलिए करना है जिस प्राच मेंना भी वीड़ चेंग की कि यहां से तो उहां से आप सुखकर सेंगे लेकिन आपना सबसे करना है एंडी परने कर सारी लेंक आप के मैस ब्लू करें यहां से सर्ट कर करें लाइक करने अप्लाई कर दें तो अब हम यहां से बेख सकते हैं कि वह कोर का और टोटल का कलर शेंग वोड तो इसके लावब आप में मज़ीब यहां से सेटिंग करनी है तो एकसी से अंडर आप जाग कर दें जो इसका इंक्रिमेंट आप इसका थी कर दें ताकर हमें आप स्कू में लाइं को पर सुच्भ पर जाने हैं लागं यह फोल्टे पर साइब आवरे सेटिंग करने आप दिखने हुआ और आप जाली अशेंख करने हुआए और लिए कि अटे हम तो यह हम सेटिंग करने हैं ग्राफ की ग्राफ आपको बनाओ तो यहां सेटिंग आपकी इसके लावा आपने इंपर भी थोड़ा सा बोल्ट जा लेंगे कि आपके आपके लेखने में हुप्सूर नहीं जाए यह बोक्स आ रहा है अपने इवक्स अठाना है तो आप राइट क्लिक करें प्रपर्फार्टीज में बनाघाएं ने नहीं के werुत्त बैग्राउंड ख कं है। इसको फ्की ओम के हैं और रहीं के लरें ने रहीं चारए हुए सिस्के you जाएं और यह टॉप एक्स और राइट य एक्सी को यहां पर जाकर आप एड़ कर सकते हैं यह option है अगर आपने करनो ना भी करनो आपने यह एक्सीड का टाइटल देना है इस केंदर हम क्या करेंगे आप बेच लिहां से चेकर लें एनर्जी है इलेक्ट्रों वॉल्ट के अंडर तो अनर्जी ग्वेक्षिप एलेक्ट्रों वॉल्ट इसको आप वोकी करने और साथ में आप इसको साइज आप एड़ा रखनी आप इसको भी एडिक करना है, relative intensity, इसको आप select करें, bold और size आज इसका भी 28 करना है, तो यह अब आपके पर बेतर, आपने window shift S, इस जी आपने हाँ पिक्चर लग सकते हैं, ग्राफ की, या अगर आपने नहीं लेने हैं, ऐसे पिक्चर, तो sneaking tools, यह शॉर्टकट मैंनरी, यह ही उसके अधसने, window shift S का बड़न है, यहां से जी आप new mode में जाते हैं, वही पिक्चर आप लग सकते हैं, उसके लावा आप file में जाएं, save project as, file है, print करके आप save कर सकते हैं, control S करके भी आप save कर सकते हैं, आप नहीं फाइल सेव कर लिए, one title आप ज टेक्स्टोर में जाएं, doze, और यहां भी आपने, pna save कर लें, pna file save कर लें।